ऐसा बिल्कुल नहीं है। पति पति रहेगा, पत्नी पत्नी रहेगी, माँ माँ रहेगी, बाप बाप रहेगा।
जी हाँ।
लेकिन इसकी थोड़ी बहुत मिस एक्सप्लेनेशन समाज कैसे कर लेता है, शायद उसका रीज़न ये होगा कि हम ये बताते हैं कि हम सब एक परम पिता परमात्मा की संतान। पति भी कहेगा तुम मात पिता हम बालक तेरे, पत्नी ये तो नहीं कहती तुम सास ससुर में बहू तुम्हारी, वो भी कहती है तुम मात पिता।
जी हाँ। जी हाँ। जी हाँ।
अब पति ने भी गाया तुम मात पिता, पत्नी ने भी गाया, दादे ने भी गाया, पोते ने भी गाया, बाप ने भी गाया, बच्ची ने भी गाया। तो वास्तव में अपन सारे, चाहे वो माता पिता हैं, चाहे दादा पोती हैं, चाहे पति पत्नी है, चाहे फ्रेंड फ्रेंड है, कोई भी रिश्ता है, बेसिक रिश्ता हमारा भाई बहन का है। एक भगवान के बच्चे होने के नाते पति पत्नी या दादा पोता, ये रिश्ते धरती पर आके बनते हैं।
जी हाँ।
हम एक लड़की या लड़का चुनते हैं, पूरे समाज के अंदर ये दिखाते हैं कि ये इस लड़की का आज से पति है। अगर जब तक मान लीजिए आपकी पत्नी है, जब तक आपसे रिश्ता नहीं जुड़ा, कोई अनजान लड़की आपको रास्ते में मिलती है तो आप उसको बहन कह के ही बुलाएंगे, सिस्टर कह के ही बुलाएंगे, जबकि आपको पता नहीं है जी आपकी होने वाली पत्नी है।
जी हाँ। जी हाँ।
जब उसको नहीं पता जी मेरा होने वाला पति है, तो वो भाई साहब, वीर जी, भैया कुछ भी कह के बुलाएगी।
जी हाँ। जी हाँ।
जब तक रिश्ता नहीं जुड़ा तब तक एक अनादि अविनाशी रिश्ता हम भगवान के बच्चे भाई बहन हैं। हाँ, यहाँ पर आके जो रिश्ता जुड़ा है वो निभाना है। ये ज्ञान समझाया जाता है, ना कि ऐसा कहा जाता है कि तुम भाई बहन हो, पति पत्नी तो पति पत्नी रहेंगे, वो भाई बहन कैसे बन जाएंगे।
जी हाँ।